नमस्कार, मैं Sheetal P Singh, Satya Hindi dot com पर आपका स्वागत है। इधर सारी खबरें दंगे पर हैं, सबका ध्यान दंगे पर है और दंगे के जो नतीजे निकल रहे हैं अपनी अपनी तरह से लोग उनकी व्याख्याएं कर रहे हैं। लेकिन दंगे की एक दूसरी व्याख्या भी है। दिल्ली के दंगे ने इस देश में जो आर्थिक गतिविधियां चल रही थीं और उनमें जो बुरी हालत थी, उस पर चल रही बहस पर पूर्ण विराम जैसा लगा दिया है। सब कुछ कारपेट के नीचे चला गया है और लोगों की सारी चूँकि बातचीत, लोगों का अटेंशन और सब कुछ एक जगह केंद्रित हो गया है, तो सत्तारूढ़ दल के लिए बहुत अच्छी मुफीद स्थिति है कि उस पर बात ही नहीं हो रही है जिस पर सबसे ज़्यादा बात होने की ज़रूरत थी। जो हमारी जीडीपी है, इस शब्द को बहुत सुनते रहते हैं आप, तो जीडीपी के तीसरी तिमाही के, साल में चार तिमाहियाँ होती हैं, पिछले तमाम कार्यक्रमों में हम लोगों ने इसकी बात की है और दूसरे अखबार वाले, मीडिया वाले भी करते रहते हैं, तो आप लोगों को भी अब मोटा मोटी तो ये समझ में आता ही है कि साल में चार बार ये तीन तीन महीने का एक हिसाब लगाती है सरकार। सरकार की एक एजेंसी है एनएसओ, वो इसके आंकड़े जारी करती है। तो जो तीसरी तिमाही है उसके आंकड़े आ गए हैं। तिमाही बीतने के दूसरे दो महीने करीब बीत जाते हैं तब वो आंकड़े आया करते हैं। तो फरवरी अंत में, अब मार्च की शुरुआत में वो आंकड़े आ चुके हैं हमारे पास, और उसके अनुसार जो तीसरी तिमाही थी ये साल जो मार्च में अब ख़त्म होगा, जिसके अभी बजट वगैरह की बहस आप देख ही रहे हैं चल रही है, तो उसमें ये अक्टूबर से दिसंबर तक की तिमाही थी जो उन्नीस दो हज़ार उन्नीस की आखिरी कह लीजिए, और उसके बाद अब 2020 की आएगी जो जनवरी से मार्च तक की होगी। तो जो अक्टूबर से दिसंबर तक की है उसमें हमारी जो विकास दर बताई गई है राष्ट्र एनएसओ के द्वारा, वो चार दशमलव सात एक फ़ीसद है। ये बात तो अब सबने मान ली है कि इस साल का जो आंकड़ा बनेगा आखिर में जून में जाके कि इस साल विकास दर क्या रही उन्नीस बीस में, उन्नीस मार्च से बीस मार्च तक, तो वो पाँच फ़ीसद क्रॉस नहीं कर पाएगा। ये अब ये तीन आंकड़े चूँकि आ चुके हैं तीन तिमाहियों के, तो अब एकदम स्पष्ट है। और चौथे में भी अब फरवरी तो बीत ही गया, मार्च आ गया है, तो ये महीने के जो आंकड़े आते हैं उनसे भी नज़ारा साफ है। तो बिल्कुल ये क्लियर है कि पाँच फ़ीसद से ज़्यादा हम नहीं जा रहे हैं।
ये पाँच फ़ीसद पर भी आप जानते हैं कि जब ये सरकार आई थी 2014 में तो सबसे पहला काम इसने यही किया था कि आंकड़ों की बाजीगरी करके तरक्की दिखाई जाए। तो जो इन आंकड़ों को बनाने का तरीका है, पहले तो वही बदल दिया था। वो क्या था कि जो इसको बनाने के लिए एक महंगाई की दर एक साल में ली जाती है किसी खास साल में, उसके बाद उसको कैलकुलेट करते हुए आप आगे बढ़ते जाते हैं। तो जो पहले से चला आ रहा था उसको हटा के इसको 2012 से कर दिया था, तो बिल्कुल करंट हो गया था ये। तो अब जो दर आप सुनते हैं ये 2012 की महंगाई दर की तुलना में है कि उसकी तुलना में इतने फीसद हमारी ग्रोथ रही। तो वो जो ग्रोथ है वो आ रही है कि अब पाँच फीसद के आसपास होगी। तो पाँच फीसद में इस तिमाही की चार दशमलव सात एक फीसद, यानी अगर कहीं पुराना आंकड़ा होता जिससे मनमोहन सिंह सरकार की कारगुजारी को हमने आंका, नापा, सुना था, तो शायद ये जो चार दशमलव सात एक लिखा हुआ है ये एक या डेढ़ फीसदी आता। इससे ही आप समझ लीजिए कि हम कहाँ पर हैं इस दौरान। इस पूरे दौरान जब एक बड़ी मशहूर सरकार हमारे देश में है, राष्ट्रवादी सरकार है और दुनिया में जिसका कथित डंका बज रहा है और जिसने सारे तरक्की के कीर्तिमान तोड़ दिए हैं और कुछ तोड़ने वाली है, उसकी असलियत थोड़ा सा आंकड़ों के और तथ्यों के आधार पर जान लीजिए। कुछ खबरें भी सुन लीजिए इससे रिलेटेड। ये तो अभी थोड़ी मैं डिटेल से इस पे आता हूँ। इसमें ज़रा सा एक चीज़ और बता दूँ कि ये जो जीडीपी की ग्रोथ है, ये सरकार को ये पता है, चुनाव भले वो जीत गई है, चुनाव जीतने से पहले से भी और उसके बाद से भी, क्योंकि उसके पास तो सच्चाई सबसे पहले आती है कि अर्थव्यवस्था नोटबंदी के बाद से धरातल की ओर जा रही है। फिर उसने जब जीएसटी लागू किया था तो सोचा था कि उसमें वो टैक्स में कोई बड़ी लूट मार कर लेगी, बहुत तरक्की कर लेगी, वो भी नहीं हुआ। तो इन दोनों पैरामीटर से हमारे देश की अर्थव्यवस्था चौपट हो गई है, सच्चाई यही है। अब उसको आंकड़ों की बाजीगरी से छिपाया जाता है। इन आंकड़ों को हासिल करने के लिए बहुत सी करामात की जाती है। उनमें से एक करामात यह भी है कि जो सरकार अपने काम किया करती है, जब कभी ऐसी स्थिति होती है जैसी आज है, तो क्या करती है सरकार अपने कामकाज में खर्चे में पैसा इधर से उधर से छीन के, लूट के, कुछ करके, कर्जा लेके उन कामों में तेजी लाती है कि जिससे अर्थव्यवस्था चले। तो ये सरकार भी उसकी बड़ी कोशिश कर रही है और उस कोशिश की वजह से ये आपको चार दशमलव सात एक दिख रहा है, क्योंकि जो नॉन गवर्नमेंटल जीडीपी ग्रोथ है, जो करीब नब्बे फीसद अर्थव्यवस्था को नियंत्रित करती है, यानी सौ में नब्बे, गवर्नमेंट जो है दस ग्यारह फीसद ही कर पाती है, बाकी सब प्राइवेट सेक्टर से होता है, उसकी विकास दर तो चार फीसद भी नहीं है इन्हीं सरकारी आंकड़ों के तहत। जो आंकड़े आए हैं इसी में वो भी लिखा हुआ है कि जो non governmental gdp growth rate है वो तीन दशमलव नौ पाँच प्रतिशत है, चार फीसद से भी कम है।
तो ये आप बिल्कुल साफ-साफ समझ लीजिए कि हम अर्थव्यवस्था के मोर्चे पर लगभग तबाह होने की स्थिति में हैं। बाकी शेखियां अपनी जगह हैं। डॉलर जो है इस समय तिहत्तर रुपए के आसपास पहुंच गया है। आपने पुराने अगर ट्वीट इनके निकालेंगे तो देखिए मनमोहन सिंह को कितनी गालियां कितनी बार किस किस नेता ने दी है इन सब सवालों पर। एलपीजी के सिलेंडर से आप अपनी अर्थव्यवस्था को अपने अपने घरों में देख लीजिए, कितने का आ रहा है एलपीजी सिलेंडर और जब ये सरकार आई थी तब कितने का था। इन पाँच सालों में ही एलपीजी का सिलेंडर क्या जिस दाम पे था उससे दुगने तक नहीं हो गया है, यानी उसके दामों में सौ फीसद की बढ़ोतरी, मैं नॉन सब्सिडी वाले की बात कर रहा हूँ, सौ फीसदी की आसपास बढ़ोतरी हो चुकी है। पेट्रोल डीजल के दाम कभी कम नहीं हुए, वो लगातार बढ़ते रहे, जबकि दुनिया में कच्चे तेल का आपको मालूम है कि मूल्य इस सरकार के दौरान लगातार कम रहा, अभी तो और घट गया है। अब ज़रा सा कुछ और कलाकारियां देख लीजिए। ये पहली बार हो रहा है जो अब मैं बताने जा रहा हूं, ऐसा कभी इस बड़े लेवल पर रिकॉर्ड पर कभी नहीं हुआ है। क्या हो रहा है? ये तरक्की दिखाने के लिए आंकड़ों की जो बाजीगरी की जाती है वो भी रिकॉर्ड पे आ गई है। आप उम्मीद करेंगे कि क्वार्टर वन में 2019 अप्रैल से जो पहले तीन महीने अप्रैल मई जून थे, वो जो तिमाही थी उसके जो आंकड़े पेश किए गए थे उसमें जो माइनिंग का आंकड़ा था, एक आंकड़ा, ऐसे बहुत सारे आंकड़े रहे होंगे, एक या दो हम पकड़ पाए हैं जो विभिन्न विशेषज्ञों ने, सीएनबीसी के एक विशेषज्ञ पत्रकार हैं आर्थिक मामलों की, लता वेंकटेश ने पकड़ के आज लिखा है, द मिंट में छपा है और एक दो जगह और छपा है, कि ये तो सोचने से परे है कि जो माइनिंग के आंकड़े पेश किए गए थे वो छह परसेंट ज्यादा बढ़ा के बताए गए थे। छह परसेंट, ये कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं है, ये जानबूझ के की गई बदमाशी है। और कंस्ट्रक्शन आउटले जो था निर्माण के क्षेत्र में, उसमें भी सत्रह हजार करोड़ बढ़ा के दिए गए थे, छह परसेंट बढ़ा के दिए गए थे। ऐसा कमाल सत्तर सालों में सचमुच नहीं हुआ, ये सब सब वाकई कमाल हो रहा है। ऐसा विकास का कमाल कभी किसी ने नहीं देखा था। क्वार्टर टू में देखिए, जो जून के बाद जुलाई अगस्त सितंबर का क्वार्टर है 2019-2020 के ही साल का, इसी साल का, उसमें 30 नवंबर को जो सीएसओ है हमारे यहां आंकड़ा बनाने वाली संस्था, उसके प्रमुख कहते हैं कि हमारा एक्सपोर्ट सात दशमलव दो छह ट्रिलियन रुपया है।
और 28 फरवरी 2020 को जब वो ये तीसरी तिमाही के आंकड़े दे रहे थे, तब वो ये कबूल करते हैं कि नहीं भाई, वो सात दशमलव दो छह ट्रिलियन गलती से चला गया था, वो रिवाइज हो गया है, रिवाइज होके वो सात दशमलव जीरो तीन ट्रिलियन रह गया है, करीब बाईस हजार करोड़ रुपए कम हो गया है। ऐसे आंकड़े इस देश में कभी नहीं बने हैं कि जब आपको ताली बजवानी होती है तब आप ज्यादा बता देते हैं और अगले छह आठ महीने बाद कबूल लेते हैं कि वो नहीं, नहीं वो ज्यादा हो गया था, वो तो ये इतना था। यही सज्जन फिर बताते हैं कि ये एक्सपोर्ट का आंकड़ा अभी आपने सुना, अब इंपोर्ट का भी आंकड़ा सुन लीजिए। एक्सपोर्ट में ही नहीं, इंपोर्ट में भी कलाकारी है। इंपोर्ट बताया गया आठ दशमलव छह दो ट्रिलियन का, ये एक ट्रिलियन रुपया कम हो गया करीब करीब, और रिवाइज होके अब फरवरी में बताया जा रहा है कि ये तो सात दशमलव आठ ट्रिलियन ही था, यानी करीब एक ट्रिलियन रुपया ज्यादा बता दिया गया था अपने इंपोर्ट में। ये रिवाइज हो, होने के बाद के आंकड़े हैं। हाँ, उन्होंने बड़ी कड़े शब्द इस्तेमाल किए हैं अंग्रेजी में, तो इसको, इसको हिंदी में किस तरह से कहें, कोशिश करूंगा कि बात जो उन्होंने कही है वो आप के पास चली जाए। इसका मतलब कि हमारा सीएसओ जो है, it may be cooking the books, यानी हम आंकड़ों की बाजीगरी कर रहे हैं। ये सीएसओ से उम्मीद नहीं थी, ये सांख्यिकीय विभाग से कभी ये देश या कोई देश उम्मीद नहीं करता कि वो सत्ता प्रतिष्ठान के लिए इस तरह के झूठ गढ़े। यानी हमारे देश का एक ये स्वायत्त संगठन भी नष्ट हो गया है, ये सत्ता प्रतिष्ठान के लिए विकास के झूठ गढ़ रहा है और इस तरह रंगे हाथ पकड़ा जा रहा है। तो ये सब तरक्की के आंकड़े हैं। चूंकि बहुत सी ऐसी बातें हो रही थी दंगे को चलते जो दुख दे रही थी, उन बच्चों को देखना जो यतीम हो गए हैं, उनको रोते हुए देखना, उन स्कूलों को देखना जिसमें किताबें बिखरी पड़ी हैं और आग लगी हुई थी, जले हुए घर देखना और मरी हुई मानवता को देखना बहुत तकलीफ देह था। लेकिन उसके नीचे ये सब कारपेट के नीचे डाल दिया जाए ये भी ठीक नहीं था, इसलिए ज़रूरी था कि इस पर भी आपसे बात की जाए और हम लोग ऐसी बात करते ही रहते हैं, फिर करेंगे आपसे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।